दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है साथियो इस समय की ब्रेकिंग न्यूज आज हुई है यूपी में बढ़ा लागडाउन देखिए कब तक ये लागडाउन जारी रहेगा हमारे इस वीडियो को देखते रहेगा और यूपी में कुरोना कर्फ्यू को फिर बढ़ाया गया संक्रमण के रोक थाम को लेकर के बढ़ा लागडाउन सो मुआर सुबह साथ वै तक कुरोना कर्फ्यू जारी रहेगा यूपी में सो मुआर तक कुरोना कर्फ्यू बढ़ाया गया दस मैई सुबह साथ वै तक लागू रहेगा लागडाउन साथियो और बिस्त्रित जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहेगा इस यूट्यूब चैनल पर क्या मुखमंतरी जी ने कहा और आगे क्या क्या सतरकता रखनी है और क्या खुला रहेगा क्या बंद रहेगा और इस लागडाउन में सब्सक्राइब कर दीजे और इस घंटी को बजा दीजे उत्तर प्रदेश में कोरोना के बरते संक्रमन के बीच योगी सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है सरकार ने लॉकडाउन की मियाद 10 मई तक बढ़ा दी है यानि अब सुमवार सुभा 7 बजे तक लॉकडाउन रहेगा इस दोरा सिर्फ जरूरी सेवाओं से जुड़े लोगों को आवजाही की छूट रहेगी इस से पहले गुरुवार यानि 6 मई के सुभा 7 बजे तक के लिए पाबंदी की गोश्रा की गई थी अब इसे आगे बढ़ा दिया गया है दरसर उतर प्रदेश में कोरोना का आखड़ा लगातार बढ़ रहा है पंचाय चुना के बाद यूपी घरगाओं में संक्रमण का खत्रा मरंड़ा रहा है इसके चलते सरकार ने लोगडाउन को बढ़ाने का फैसला किया है उत्तर प्रदेश अपर मुखे सचिव सूचना नवनीत सहकल ने कर्फ्यू बढ़ाने की पुष्टी की है आपको बता दें कि यूपी सरकार ने इससे पहले कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए हर हफते प्रदेश में तीन दिन का लोगडाउन लगाया था लेकिन फिर इसे दो दिन और बढ़ाते हुए 6 मई सुभा 7 बज़े तक कर दिया गया था लेकिन एक बार फिर इसे बढ़ाते हुए 7 बज़े तक बढ़ा दिया गया है लिहासा ये पूरा हफता ही अब लोगडाउन रहेगा इस दोरान पहले की तरह ही सभी पावंदिया लागो रहेंगी लेकिन आविशक सेवाओं को छूट मिलती रहेगी प्रशासन दोरा बेवज़ा घूमने वालों पर सखती बढ़ती जाएगी बताया जा रहा है कि पंचायत चुनाफ संपन होने के बाद उपजे संक्रमन के खदरे को देखते हुए सरकार ने खदम उठाया है कोके मंतरी योग्या दितिनाथ में कहा है कि लॉकडाउन का असल मकसद अभी कामियाब होगा जब कोविट प्रोटोकॉल का पूरी सखती से पालन कराये जाएगा आपको बता दें कि यूपी में बीते 24 गंटे में कोरोना संक्रमन के 25,858 ने मामले सामने आए हैं इसके अलावा इस दोरान 352 लोग ने में आए हैं